अगर मैं अभी आपसे पूछूँ कि आप टाइम ट्रेवल करके पास में जा सकते हैं और कुछ भी चेंज कर सकते हैं तो आप क्या करेंगे किस से मिलेंगे और में भी शायद इवन आखरी बार देखे पहला थौट तो हो सकता है आपको आया कि क्या भकवास है लेकिन अगर आ उपने कस्टमर्स को एक यूनिक ऑप्शन देता है पास में जाने का मगर कंडिशन यह है कि कॉफी ठंडी होने से पहले उने वापस भी आना होगा वरना उसके कुछ इन स्टोरीज को सुनने के लिए एक्साइटेड होंगे तो आईए शुरू करते हैं तोशी काजा कावा गुच्ची की बुक और पहली स्टोरी है लवर्स दुनिया में बहुत सारे कैफे हैं पर ये कैफे थोड़ा सा अलग था थोड़ा नहीं काफी अलग था ऐसे तो वहाँ बिलकुल पुराना अर्किटेक्चर था बहुत छोटी सी जगह थी इतनी छोटी कि अगर आप किसी से बात करो तो आस-पास के लोग न चाहते हुए भी आपको सुन लेते काउंटर के पास तीन कुर्सियां लगी थी और उसके सिवात तीन और टेबल थी कुल मिलाकर इस कैफे में नौ से ज़्यादा लोगों के बैटने के जगह नहीं थी पर इस कैफे की कुछ तो अनोकी बात थी एक लड़की इस कैफे में बैठी थी बाल उस पास में वापस दाना चाती है अब ये सुनकर कोई भी कह गहां कि यह लड़की पागल हो चुकी है पर केफे की वेट्रिस काजु तोकेतां बिल्कुल हैरान नहीं हुई इन फेक्ट वह इस चलाती हुई लड़की फूमिको की बातें सुनने लगी फूमिको बहुत इंजिनियर था और वो दोनों एक ही प्रजेक्ट पर काम कर रहे थे जहां उनकी मुलाकात हुई थी फुमिको गोरो से बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ट थी और दोनों जल्दी ही डेट करने लगे गोरो को गेम्स बनाने का शौक था और उसका सपना था कि वो किसी बड़ी कंपनी में काम करने लग जाए एक दिन अचानक गोरो ने फुमिको से कहा कि वो उससे मिलना चाहता है कोई इंपॉर्टेंट बात करने के लिए फुमिको जो हमेशा सूट पहना करती थी एक ड्रेस खरीद कर लाई उससे लगा कि शायद गोरो उसे शादी के लिए प्रपोस करने वाला है वो तयार होकर चली गई वो दोनों एक हफ़ते पहले इसी कैफे में मिले थे बात करने के लिए आज बात करते करते उसे पता चला कि गोरो उसे कहना चाह रहा था कि उसकी जॉब लग गई है और वो अमेरिका जाना चाहता है फुमिको बहुत दुखी हुई पर उसने उसे रुकने को नहीं कहा उसके अंदर कई बातें थी जो उसने दबाई हुई थी उसके मूँ से अंत में बस इतने शब्द निकल पाए कि वो गोरो को अपने फ्यूचर के लिए best of luck कह सके एक हफते तक सोच सोच कर फूमेकों को एहसास हुआ कि वो गोरो से अपने दिल की बात कहना चाहती है उसने कहीं तो सुनाता कि इस कैफे में इंसान टाइम ट्रेवल कर सकता है पर उसने कभी इस बात को सीरेसली नहीं लिया था ऐसा कभी हो सकता है क्या पर आज फूमेकों बहुत डेस्परेट थी उसे फर्क नहीं पड़ता कि ये कितनी बकवास बात है उसे बस एक बार गोरो से फिर मिलना था वेट्रिस काजू ने उसे बताया कि बेशक ये मुम्किन है पर इसके कुछ रूल्स भी है पहला रूल वो अपने पास्ट में जाकर अपने प्रेजेंट को चेंज नहीं कर सकती थी ये सुनकर फूमेको भड़क गई क्या मतलब प्रेजेंट को चेंज नहीं कर सकती फिर क्या वाइदा होगा पास्ट में जाने का काजू ने उसे समझाया कि ये टाइम ट्रेवल एक बहुत ही सेंसिटिव चीज है अगर तुम पास्ट में जाकर थोड़ी भी गडबल कर दो तो प्रेजेंट बहुत हराब हो सकता है जैसे कि पास्ट में जाकर फूमेको के माबाप की कोई लड़ाई करा दो तो फूमेका प्रेजेंट में होगी ही नहीं अब ये सब avoid करने की वज़े से present change नहीं हो सकता ये सुनकर फूमिको दुखी हुई पर उसका फैसला बदला नहीं वो अभी भी जाकर गोरों से past में बात करना चाहती थी फिर काजू ने उसे दूसरा rule बताया उसने कहा कि time travel सिरफ वो लोग कर सकते हैं फूमिको तयार थी उसने काजू से कहा कि वो उसे बता दे कि वो कौन सी कुरसी है वो जाकर बैठ जाएगी काजू ने उसी टेबल की तरफ इशारा किया जहां वो white dress वाली लड़की बैठी हुई थी फूमिको जल्दी से उसके पास चली गई और कहा कि वो वहाँ बैठना चाती है उस लड़की ने कोई जवाब नहीं दिया फूमिको उसे परिशान करती रही और वो लड़की नाराज हो गई जैसे ही उसे घुसा आया फूमिको अचानक से थम गई और उसे दर्द महसूस होने लगा वो चिल्लाने लगी और काजू जल्दी जाकर एक कप कॉफी लेकर उस लड़की को दे आई फूमिका को घुसा आने लगा कि वो दर्द से चला रही है और काजू को उस लड़की को कॉफी की पड़ी है जैसी उसने कॉफी सर्व की फूमिको ठीक हो गई ये क्या हुआ और ये कैसे हुआ काजू ने फूमिका को बताया कि वो लड़की एक भूत है फूमे को ये सुनकर एकदम सुन पड़ गई काजू ने कहा कि वो उस लड़की को परिशान न करे और वो लड़की दिन में एक बार बात्रूम चली जाती है और जब वो जाए तब वो आकर उसकी जगह पर बैठ सकती है फूमे को वेट करने लगी काफी टाइम हो गया और फाइनली वो लड़की अपनी कुरसी से उठी फूमे को जल्दी से जाकर उसकी जगह पर बैठ गई अब टाइम आ गया था फूमे को के पास्ट में जाने का काजू आई और उसने फूमे को के सामने एक कॉफी का कप रख दिया आखरी रूल फूमे को सोचने लगी है कोई एक और रूल है काफी डालकर काजू ने बताया कि उसे काफी ठंडी होने से पहले इसे पीना पड़ेगा और वापस आना पड़ेगा फूमे का ने पूछा अगर ऐसा ना हो तो क्या होगा काजु ने बताया कि फिर वो इस आरत की जगा ले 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 गी और हमेशा के लिए उस कुरसी पर बैठी रहेगी फूमिको डर से कांपने लगी काजु ने बताया कि वो आरत अपने मरे हुए पती से मिलने गई थी और टाइम का खयाल रखना भूल गई इससे पहले कि फूमिको को समझ में आता कि क्या हो रहा है वो वक्त में पीछे चली गई जहां गोरो वहाँ दूसरी कुरसी पर बैठा हुआ उसे बता रहा था कि वो अमेरिका जाने वाला है इस बार फूमिको ने कुछ अलक किया उसने पूरी हिम्मत की गोरो को बताने की कि वो कैसा महसूस करती है और हैरानी की बात यह है कि गोरो ने उसे ऐसी बाते बताई जो वो उसे कभी नहीं कहता था उसने का कि उसने हमेशा सोचा है कि फूमिको उसके लिए काफी अच्छी है और वो एक दिन उसे छोड़ देगी पर फूमेको तो इस कदर तक relationship में interested थी कि वो गोरो से शादी करने का सोच रही थी अपने दिल की बात करके गोरो ने फूमेको को बताया कि वो उसका तीन साल इंतजार करे फूमेको ने जल्द से जल्द उसे कहा कि वो उसकी सीट है फूमेको वहाँ से उट गई और उसके दिल को काफी सुकून मिला उसे समझ में आया कि बातें दिल में रखकर उसने कितनी बड़ी गलती की थी शुक्र गजार होकर वो पे करने निकलने लगी वाइड ड्रेस वाली अरत मुस्कूराने लगी और जो किताब वो पढ़ रही थी उसे बंद करने लगी नॉविल का टाइटल अब दिखने लगा था बड़े अक्षरों में उस पर लखा हुआ था लबर्स